Hey guys, CSK style पे आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही simple and easy makeup look, वो भी विदाउट foundation से, विदाउट foundation makeup लुक। और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है क्योंकि मेरे एक सब्सक्राइबर जो कि बहुत ही छोटी है, मेघा दे, उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया था और वो क्लास 9th में पढ़ती है कि एक makeup ट्यूटोरियल मैं शेयर करूँ, तो उसी रिक्वेस्ट पे आज का ये वीडियो है। और thank you Megha दे मेरे वीडियोस देखने के लिए, मुझे सपोर्ट करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फेस वॉश करने के बाद अब मैं अपने फेस को मॉइस्चराइज कर लूँगी। तो उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ममा अर्थ का मॉइस्चराइज़र क्रीम। नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी प्राइमर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप makeup कर रहे हो तो उससे पहले मतलब प्राइमर लगाना मस्ट है। तो मैं यहाँ पे NYBA का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। प्राइमर लगाने से ओपन पोर्स मिनिमाइज हो जाता है और makeup बहुत ही स्मूथली ब्लेंड होता है। तो विदाउट foundation मैं ये makeup करने वाली हूँ, तो मैं सिर्फ concelear यूज़ करूँगी। ये concelear बहुत ही लाइट है मेरे स्किन टोन से और इसका कवरेज बहुत ही लाइट है। कोशिश करें कि अपने स्किन टोन से मैच करता हुआ foundation या तो concelear लगाए। एक्चुअली क्या है, मैं घर पर नहीं हूँ अभी और गलती से ये शेड आज आ गया है मेरे साथ। इसके अलावा मेरे पास और कुछ भी आया नहीं, मतलब मेरे पैकेज में। और ये makeup लुक मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना था तो इसी से करना पड़ रहा है, तो जज मत कीजिए। ये concelear ना हाई ना मीडियम कोई भी कवरेज नहीं देता है, थोड़ा सा मतलब लाइट कवरेज देता है, उतना खास नहीं है ये concelear. तो मैं ये आपको रेकमेंड नहीं करूँगी और इसलिए मैं इस ब्रांड का नेम भी नहीं लूँगी। पर हाँ, अगर आप बिगिनर हो और एक अच्छा बजट में एक अच्छा concelear या तो foundation की तलाश में हो तो आप वेट एंड वाइल्ड और मेबलिन का concelear foundation यूज़ कर सकते हो। वो अच्छा होता है और काफ़ी अच्छा कवरेज देता है, मीडियम टू हाई कवरेज देता है। और concelear हमेशा अपने हाईलाइटिंग पॉइंट और जहाँ पर डार्क स्पॉट है, मतलब अपने डार्क स्पॉट और डार्क सर्कल और माउथ के एरिया में ज़्यादातर पिगमेंटेशन दिखाई देता है, तो उसके लिए ही concelear यूज़ किया जाता है।
अब मैं लूज़ पाउडर से सेट कर लूँगी। तो सेट कर लिया है मैंने। तो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हूँ मैं, पर मैं स्टेप बाय स्टेप एक makeup ट्यूटोरियल ज़रूर शेयर करूँगी डिटेल में। आज मतलब मैं थोड़ा सा basic इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ। अब मैं कर लूँगी अपना आईब्राउज सेट। तो मैं यहाँ पे ग्रे कलर का पेंसिल यूज़ कर रही हूँ। अगर आप बिगिनर हो तो आप पेंसिल ही यूज़ कीजिए आईब्रो फिलअप करने के लिए।
I never make promises, 'cause I don't
यहाँ पर मैंने ग्रे कलर का आईब्राउज पेंसिल यूज़ किया है। ब्लैक आईब्राउज पेंसिल के बदले में आप ग्रे या तो ब्राउन आईब्रो पेंसिल ज़्यादा यूज़ कीजिए, वो काफ़ी natural लगता है। नेक्स्ट मैं अपने क्रीज पर ब्राउन आई शेडो यूज़ करूँगी।
'cause I don't keep, 'cause I don't keep, 'cause I don't keep,
and next मैं अपने आईलिड पे गोल्डन कलर आई शेडो लगा लूँगी।
'cause I don't keep,
same golden eye shadow से मैं अपने आईब्राउज को हाईलाइट कर लूँगी,
'cause I don't keep them.
Nose को हाईलाइट कर लूँगी एंड चिन को भी। नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी काजल, और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ बेला भोसले का काजल। तो ये काजल बहुत ही अच्छा है और पर्सनली मुझे बहुत पसंद है ये काजल। इस तरह से आप आउटर कॉर्नर को थोड़ा सा बोल्ड कर सकते हो। नेक्स्ट मैं लगा लूँगी आईलाइनर, और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ NY Bae eyeliner. Eyeliner लगाने से पहले एक्स्ट्रा जो प्रोडक्ट रहता है ब्रश पर वो हमेशा रिमूव कर लीजिएगा।
I never make promises, 'cause I don't keep them.
Next मैं अप्लाई कर लूँगी ब्लश, और ये मैं शुगर पैलेट से यूज़ कर रही हूँ।
'Cause I don't keep them.
जैसे कि हम सबको पता है ब्लश लगाते हुए हमेशा स्माइल करते हुए लगाना है।
आज मैं यूज़ करने वाली हूँ लिक्विड लिपस्टिक बेला भोस्ते का। ये शेड बहुत अच्छा लगता है मुझे, शायद आपको भी अच्छा लगे। काइंड ऑफ न्यूड शेड है ये। आजकल मुझे न्यूड शेड ज़्यादा पसंद आने लगा है। लिक्विड लिपस्टिक लगाते वक्त भी हमेशा एक्स्ट्रा प्रोडक्ट जो है वो रिमूव कर लीजिएगा। सबसे पहले मैं इससे ही अपने लिप्स को ड्रॉ कर लूँगी अपने natural शेप में। थोड़ा सा हाईलाइट कर लूँगी इनर कॉर्नर। तो ये था मेरा without foundation makeup look. I hope आप लोगों को पसंद आया ये makeup लुक बिना foundation के। या आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। उससे पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा then like share and subscribe जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को हिट कीजिएगा। मैं आपसे मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए stay safe, stay healthy and bye.